हे दोस्तों कैसे हो स्वागत है आपका एक और न है वीडियो में आज के वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक ले कर आया हूँ जी हाँ दोस्तों ये न्यूस आपको बिलकुल exclusively मेरे चैनल पर ही देखने को मिलेगी आज की वीडियो में हम बात करेंगे टाटा एल्ट्रोस की जी हाँ दोस्तों टाटा ने अपनी एल्ट्रोस लाइनप में एल्ट्रोस के एक जाग वेडियो को एक सीक्रेटली अपडेट ड सबसे पहले तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि कुछ दिन पहले टाटा एल्ट्रोस से जो म्यूजिक सिस्टम के नीचे बटन्स आदे थे उनको रिमोफ कर दिया गया था और उनकी जगा आपको एल्ट्रोस की बैजिंग दे दी गई थी लेकिन जुलाई के मिट के बाद ईनकी यहां दोस्तों आपका डिजिटल इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर जो की हाफ डिजिटल हाफ एनलोग हुआ करता था उसको जो है रिमोफ कर दिया गया अब आपको बेस मोडल जैसा प्योर एनलोग वाला इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर देखने को मिलेगा और बीच में आ जो है आपको बेस मॉडल जैसा बिल्कुल बेसिक सा आपको स्टेरिंग देखने को भी लेगा जो बिल्कुल भी प्रीमियम फील नहीं होता है ऐस कंपेर टु दी लेदर रैप स्टेरिंग बाकी दोस्तों बाकी सारी चीजे जो है सेम रखी गई है सबसे पहले तो बटन म्यूजिक सिस्सेम के नीचे से उसके बाद दूसरे नमबर पर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो कि मुझे परस्नली बहुत जादा बुडा लगा कि डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ताटा ने रिमॉफ कर दिया है और थर्ड जो चीज़ है वो है Leather Wrap Steering Wheel तो आप भी अगर Altros XZ Variant लेने की सोच रहे थे तो आप ये चीज़े कंसिडर कर लीजेगा कि Altros में अब आपको ये तीनों चीज़े नहीं मिलेगी तो दोस्तों होब आपको आज को वीडियो पसंद आए होगा ये जो है एक Quick Update टाइप का वीडियो था अगर आपको वीडियो पसंद रहा तो बिना लाइक किये बिल्कुल भी मज़ेगा अगर आपको ऐसे ही वीडियो और पसंद है तो आप Heavy YouTuber को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो में तब तक के लिए वंदे मातरम भारत माता की जैए